Hello everybody, आज जो हम topic cover करने जा रहे हैं, वो है suit for recovery of possession and arrears of rent यहाँ पर सबसे पहले mention किया जाता है court के नाम को उसके बाद यहाँ पर civil suit number को mention किया जाता है और year को mention किया जाता है उसके बाद यहाँ पर plaintiff का नाम mention किया जाता है, उनकी age mention की जाती है occupation mention की जाती है और address को mention किया जाता है उसके बाद यहाँ पर defendant का नाम mention किया जाता है, उनकी age mention की जाती है occupation mention की जाती है और address को mention किया जाता है उसके बाद फिर यहाँ पर उन points को mention किया जाता है जो कि plaintiff सामने रखना चाहता है court के यहाँ पर सबसे पहले एक description दिया जाता है property के बारे में property के description में mention किया जाता है कि जो property है उसमें कितने rooms है जो property है उसका measurement कितना है जो property है वो कहाँ पर situated है कौन से floor पर है और कौन सी city में है property के description के बाद फिर यहाँ पर mention किया जाता है कि जो property यहाँ पर mention की गई है उसका जो owner है वो plaintiff है और यहाँ पर जो व्यक्ति defendant है वो tenant है उसके बाद यहाँ पर mention किया गया है कि जो month of tenancy है वो English calendar के अनुसार है यहाँ पर जो month है वो start होता है English calendar के month के first day से और खतम होता है last day पर उसके बाद यहाँ पर mention किया जाता है कि जो monthly rent है वो कितना है exclusive of all other charges and taxes यहाँ पर plaintiff के द्वारा mention किया गया है कि जो defendant था वो irregularly payment करता था rent का शुरुआत से ही जो कि defendant starting से ही जो payment है उसे irregularly कर रहा था इसलिए plaintiff के द्वारा इसके पहले भी एक civil suit file किया गया था defendant के against उस suit में दोनों बक्षों के द्वारा compromise किया गया था उस suit में जो defendant है उसके द्वारा promise किया गया था writing में कि वो regularly हर मन्थ rent को pay करेगा writing में इस बात को देने के बावजूद भी जो defendant है वो irregularly pay करता है rent को irregularly pay करने के साथ साथ ये जो defendant है वो occasionally pay करता है कभी pay करता है और कभी rent पे नहीं करता है यहाँ पर जो defendant है उसने terms or conditions को observe नहीं किया उस compromise की जो की civil suit में तै किया गया था यहाँ पर plaintiff के द्वारा civil suit के number को mention किया गया है फिर यहाँ पर plaintiff के द्वारा mention किया गया है कि जो defendant है वो कितने समय से यहाँ पर रह रहा है plaintiff के द्वारा इस बात को भी बताया गया है कि जब से जो defendant है वो property को इस्तमाल कर रहा है तो वो property को लापरवाही से इस्तमाल करता है और damage cause करता है various states में tenancy को लेकर जो acts बनाए गए है उसमें इस बात को साफ मना किया गया है कि आप कोई भी permanent structure को demolish नहीं कर सकते हो और कोई permanent structure बना भी नहीं सकते हो बिना जो owner है उसकी permission के उसके बावजूद भी हाँ पर defendant ने permanent structure को demolish भी किया है और इसके साथ ही permanent structure को construct भी किया है और यहाँ पर ऐसा करने से पहले जो defendant है उसने plaintiff से permission भी नहीं ली थी उसके बाद यहाँ पर plaintiff के द्वारा mention किया गया है कि 900 square feet की property है जो की defendant के पास है पर जो defendant है उसकी family में सिर्फ तीन लोग है और वहीं जो plaintiff है वो अपना business carry करता है first floor पे plaintiff has two sons और जो business है उसका nature कुछ ऐसा है कि किसी एक व्यक्ति को वहीं पर permanently reside करना होगा जहाँ पर business को carry किया जा रहा है यहाँ पर plaintiff के पास और कोई premises available नहीं है जिसमें वो इस business को carry कर सके इसलिए यहाँ पर plaintiff को उस property की possession की आवशकता है इसके साथ ही plaintiff के द्वारा इस बात को भी mention किया गया है कि जो defendant है उसके पास जो property है वो 900 square feet की है और इतनी property की आवशकता नहीं है defendant को plaintiff के द्वारा इस point को भी बताया गया है कि जो defendant है वो अक्सर यहाँ पर nuisance create करता है जिससे और भी tenants को तकलीफ होती है defendant के द्वारा अक्सर false complaints भी की जाती है municipal corporation में plaintiff के द्वारा tenancy को terminate करने के लिए lawyer के ठुरू एक notice भी बेजा गया था defendant को notice मिल जाने के बावजूद भी defendant के द्वारा कोई भी reply नहीं किया गया था सारे points को mention कर देने के बाद फिर यहाँ पर particulars of claim को mention किया जाता है फिर यहाँ पर cause of action को mention किया जाता है उसके बाद फिर इस बात को mention किया जाता है कि जो court है उसके पास jurisdiction है कि वो suit को try करके decide कर सके उसके बाद फिर plaintiff के द्वारा prayer को mention किया जाता है यहाँ पर plaintiff के द्वारा pray किया गया है कि जो defendant है उसको order किया जाए कि वो premises को vacate कर दे इसके साथ ही जो rent के arrears हैं उसे recover किया जाए defendant से यहाँ पर defendant को order किया जाए कि वो plaintiff को pay करे amount of money claim और इसके साथ ही mean profit को फिर यहाँ पर mention किया जाता है place और date को और उसके साथ ही यहाँ पर signature किये जाते है plaintiff के फिर यहां पर advocate के signature किये जाते हैं उसके बाद यहां पर verification को mention किया जाता है और last में फिर plaintiff के signature किये जाते हैं तो आज जो हमने topic cover किया वो है suit for recovery of possession and arrears of rent झाल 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 झाल